हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, जय जगन्नाथ। आप सभी को मेरे SARAT EDUCATION में स्वागत है। आज होगा और ट्वेंटी क्वेश्चंस जो कि हमारा टीचिंग एंड RESEARCH APTITUDE के ऊपर। ओके, ये अभी तक हम फिफ्टी क्वेश्चन डिस्कशन कर चुके हैं, आज होगा और ट्वेंटी क्वेश्चन। ये देखिए, ये रहा आपका फर्स्ट क्वेश्चन, जो कि देखिए, how, how should a teacher, how should a teacher behave with a student, how should a teacher behave with a student, कैसे बिहेव करना चाहिए। जैसे कि देखिए, जनरल, फादर, फ्रेंड और लीडर, क्या होना चाहिए, टीचर क्या होना चाहिए, बोलिए आपके हिसाब से क्या होना चाहिए। टीचर, टी, टीचर जैसा क्या बोल सकते हैं, लीडर होना चाहिए या फ्रेंड होना चाहिए या फादर होना चाहिए या जनरल होना चाहिए। जनरल तो जनरल पीपल नहीं हो सकता, जनरल पीपल मतलब साधारण लोग जो हो गया वो कुछ नहीं हो सकता। और फ्रेंड या फादर, टीचर तो फादर भी नहीं हो सकता, फादर तो फादर ही हो सकता है, फ्रेंड लीडर हो सकता है। ये आंसर यहाँ पर हो जाएगा आपका, लीडर हो जाएगा। वो, वो एक जो टीचर रहेगा उसके, उसके साथ वो, उसके पास क्या होना चाहिए, फादर जैसा गुण होना चाहिए, फ्रेंड जैसा गुण होना चाहिए, बट क्या वो ग्रुप का लीडर होना चाहिए, ग्रुप लीडर जैसा ग्रुप, ग्रुप होना चाहिए, तो भी तो जाके वो क्या कर सकता है, एक स्टूडेंट को टीच कर सकता है। जैसे कि हम सबसे अभी सबसे बड़ा एग्जाम्पल जो हम महेंद्र सिंह धोनी का ले सकते हैं, नहीं, जो कि उसका टीम को वो भी खु-, खुद ही टीच करता है, उस सभी को एक लीडर है, उस, उसको सब कुछ हर कोई बत-, जो भी जितने भी प्लेयर्स है हर कोई उनको मानता है। ओके, वो एक, एक जितना बड़ा अच्छा लीडर रहेगा वो ग्रुप अच्छे से अच्छे क्या परफॉर्मेंस कर पाएगा। मतलब वो आपके लाइफ में एक अच्छा सा टीचर रहेगा जो आपका, आपको लीडरशिप कर सकता है, मतलब आपको, आपको ठीक रास्ते में ले, ले जा सकता है, उसको ही बोल सकते हैं क्या, टीचर ही बोल सकते हैं। ओके, जो लीडर होगा वही टीचर होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, there is a, there are so many definitions of learning, which of the following is most adequate. There are so many definitions of learning, which of the following is most adequate. First question देखिए, मॉडिफिकेशन ऑफ अ बिहेवियर। सेकंड देखिए, the development of skills. Third, the acquisition of organisation and organisation of knowledge, all of this. क्या होना चाहिए, देखिए यहाँ पर क्या होना चाहिए, the modification of a behaviour. Teacher का क्या काम होना चाहिए, टीचर का काम होना है स्टूडेंट का बिहेवियर चेंज करना है, फास्ट काम हो सकता है। टीचर डेवलपमेंट स्किल, हाँ स्किल में डेवलपमेंट हेल्प कर सकता है। The acquisition of an organisation of knowledge, इसका मतलब क्या हो गया, तीनों तो, तीनों तो ठीक है, बट सबसे ज़्यादा क्या होना चाहिए, एक टीचर, एक टीचर का काम क्या होगा, होना चाहिए स्टूडेंट के लाइफ में उसका जो बिहेवियर है, उसका जो एटीट्यूड है, उसको चेंज करना चाहिए। एक स्टूडेंट का बिहेवियर सपोज एक टीचर चेंज कर दिया तो वो सबसे अच्छा टीचर बोल सकते हैं, मतलब उसी टीचिंग को सबसे अच्छा टीचिंग ही बोल सकते हैं। ओके, जब एक स्टूडेंट अच्छा बिहेवियर करके अच्छा, अच्छा आदमी बनेगा, अच्छा वो उनका जो सोसाइटी के लिए वो अच्छे काम करेगा तो क्या होगा, वो लर्निंग का मतलब अच्छा हो गया ना, तो उसका मतलब क्या होगा, हमारा आंसर क्या होना चाहिए, फर्स्ट वाला होना चाहिए, द मोटिवेशन ऑफ बिहेवियर होना चाहिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, for maintaining an effective discipline in the class the teacher should allow student to do what they like, deal with the student strictly, give the student some problem to solve, deal with them politely and firmly. क्या होना चाहिए, एक टीचर को कैसा होना चाहिए, टीचर को स्टूडेंट को भी अलाउ करना चाहिए, जो उसके क्लास में जो करना हो उसको अलाउ करना चाहिए। कुछ काम करने के सब कुछ नहीं, बहुत कुछ काम है उसको अलाउ करना चाहिए, जैसे कि कोई डिस्कशन हो, कोई न्यू पार्टिसिपेशन हो, कि वो न्यू इवेंट्स करने के लिए हो, वो सबके लिए करने के लिए स्टूडेंट को टीचर अलाउ करना चाहिए। बट हर, हर क्षेत्र में नहीं, हर, हर स्टेट क्या डिसिप्लिन में नहीं। Okay, deal with the student strictly, हाँ स्टूडेंट के साथ टीचर भी डिसिप्लिन के साथ और स्ट्रिक्टली साथ मेंटेन करना, हमेशा तो स्ट्रिक्टली नहीं हो सकता ना, कुछ टाइम में उसको फ्लेक्सिबल होना चाहिए, डायनामिक होना चाहिए, ऐसे हो, होना चाहिए। देन देखिए, give the student some problem solve, हाँ स्टूडेंट को पर्टिकुलर कुछ सिचुएशन में उसका डेवलप करने में, वो उसका अरिथमेटिक नॉलेज जैसे कि एप्टीट्यूड और रीजनिंग उसमें डेवलप करने के लिए उसको प्रॉब्लम दे सकते हो, but deal with them politely, it's ये सबसे बड़ा आंसर हो जाएगा, सबसे अच्छा वाला जो होगा, deal with politely and firmly. Student का, एक टीचर का काम क्या होना चाहिए, स्टूडेंट के साथ वो पोलाइटली डील करना चाहिए और फार्मली उनके साथ मिलना चाहिए, नहीं फार्मली मिलकर जो कि उनका जो टैक्स होगा उसको अच्छे से पार्टनर जैसा हेल्प, हेल्प उसको गाइड जैसा उसको हेल्प करके उसको सॉल्व करना चाहिए और पोलाइटली उसके साथ हमेशा डील करना चाहिए। ओके, ये हो जाएगा आपका आंसर फोर्थ वाला हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, an effective teaching, an effective teaching aid is one which is colourful and good looking, attractive activity, active sorry activates all faculties, faculties is available to all students, easy to prepare and use. क्या होना चाहिए आपका आंसर, क्या होना चाहिए, देखिए आपका आंसर क्या होना चाहिए, is colourful and good looking and effective teaching aid. Teaching aid, ये टीचिंग एड के मतलब बोला है, मतलब सपोज हम हमारा टीचिंग क्लासरूम में क्या टीचिंग होता है, जैसे कि व्हाइट बोर्ड हो, ब्लैक बोर्ड हो या चौक हो, कुछ भी, और कुछ जैसे कि जो ज्योमेट्रिक आइटम्स जो हो या ग्लोब हो या और कुछ इंस्ट्रूमेंट्स जो कि हमारा टीचिंग एड्स हो सकता है, जो कि हम टीचिंग में जो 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 प्रोडक्ट्स है वो हेल्प करते हैं उसको हम टीचिंग ही बोल, टीचिंग एड ही बोल सकते हैं। And colourful and good looking, हाँ गुड लुकिंग तो होना चाहिए बट हमेशा तो नहीं।
एक्टिवेट ऑल फैकल्टीज, जो कि एक्टिवेट एक्टिवेट ऑल फैकल्टी जिसी को जो ऐड में सबको हर कोई टीचर पार्टिसिपेट करता है वो उसी को ही हम बोल सकते हैं। An effective teaching aid is one which, ये आन जो सपोज एक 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 एक्टिविटी है उसमें जो जो एड्स हम यूज करते हैं, एड्स जब यूज करते हैं वो, वो सभी को, सब जितने भी टीचर है स्कूल में हो, कॉलेज हो या स्टूडेंट हो, सब उसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए, सब उसको यूज करना चाहिए। ओके, तभी जाके वो, वो क्या हो सकता है कि इफेक्टिव हो सकता है। ओके, नेक्स्ट देखिए उसका आपका आंसर हो जाएगा टू वाला आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए ये हो गया फिफ्टी फोर। नेक्स्ट हम करेंगे अभी फिफ्टी फाइव वाला क्वेश्चन करेंगे, छोटा हो जाए। ओके, देखिए those teachers, those teachers are popularly among students who develop intimacy with them, help them solve their problems, award, award good grades, take, take classes on extra tuition fee. Those teachers, those teachers are popular among the students. Those people's teachers are popular among the students, develop intimacy with them, help them solve their problems, award good awards, good grades, take class to, to on extra tuition भी। ये तो नहीं हो सकता। ओके, किसको पॉपुलर एमंग बोल सकते हैं, किसको हम पॉपुलर बोलेंगे? जो, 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 जो ट्यूशन लेता है वो तो नहीं, वो ये आंसर गलत हो जाएगा। आवर गुड्स ग्रेड्स, जो अच्छा ग्रेड दे रहा होगा वो भी नहीं होगा। ओके, अच्छा ग्रेड देने से वो कैसे हो सकता है? ये आपका आंसर हो जाएगा वन हो जाएगा, डेवलप इंटीमेसी विथ देम, और two help them solve their problems, ये हो सकता है। आंसर आपका हो जाएगा टू हो जाएगा। Okay, help them solve their problem, teacher का काम यही हो सकता है। नेक्स्ट देखिए fifty six, the essence, the essence of an effective classroom environment is a variety of teaching aids, lively student teacher interaction, pin drop silence, strict discipline. क्या होना चाहिए? An the essence of an effective classroom environment क्या होना चाहिए? इफेक्टिव, देखिए स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन होना चाहिए, नहीं ये भी नहीं होना चाहिए। पिन ड्रॉप साइलेंस, साइलेंस इतने साइलेंस हो कि पिन भी ड्रॉप हो जाए तो उसका वो साइलेंस भंग हो, भंग हो जाएगा, ये सब तो नहीं हो सकता। ये वेराइटी ऑफ टीचिंग एड्स, हाँ टीचिंग एड्स होना चाहिए, टीचिंग में टीचिंग एड्स हो सकता है, ओके ये हो सकता है, बट ये वाला आंसर अच्छा लग रहा है जो कि लाइवली स्टूडेंट टीचर इंटरेक्शन, हमेशा क्लास में क्या होना चाहिए, टीचर और स्टूडेंट के बीच में डिस्कशन होना चाहिए, इंटरेक्शन होना चाहिए, यह आपका आंसर हो जाएगा। सेकंड वाला आंसर हो जाएगा क्या, lively student teacher interaction. Okay, next question देखिए। On the first day of his class, if a teacher is asked by the students to introduce himself, he should ask them to meet after the class, tell them about himself in brief, ignore the demand and start teaching, should uh, starting scold the students for this unwanted demand. Okay, क्या हो सकता है? टीचर का क्या, टीचर क्या करना चाहिए? फर्स्ट डे एक टीचर, नया टीचर, सपोज मैं एक कॉलेज में एक नया टीचर जैसे अपॉइंटमेंट हुआ कि क्या करूँगा, मेरा फर्स्ट डे क्या होना चाहिए? मेरा फर्स्ट डे होना चाहिए, फर्स्ट क्लास जो होगा मेरे सामने जो भी स्टूडेंट होंगे उनके साथ मेरे पहले मैं खुद को इंट्रोडक्शन करूँ, नहीं मैं खुद को इंट्रोड्यूस करूँ और स्टूडेंट के साथ वो इंटरेक्शन करूँ, जो कि आपको सबका नाम क्या है, क्या क्या, कहाँ से आते हो, कितने दूर से आते हो, कहाँ पर रहते हो, सब कुछ, किस कौ, कौन सी स्टूडेंट का कौन सी सब्जेक्ट के ऊपर ज़्यादा फोकस है, किसको कौन सी एरिया में अच्छा लगता है, सब कुछ क्या करना चाहिए टीचर को उसको स्टूडेंट से जानना चाहिए। तो, तो भी जाके क्या कर सकता है वो लीडर जैसा बन सकता है कि कोई स्टूडेंट को गाइड कर सकता है, उसको अच्छे से जो उसका चेंजेस में टीचर हेल्प कर सकता है। तो आंसर क्या होना चाहिए? On the first day of his class if a teacher ask by the students, student उनको बोले, स्टूडेंट बोले सर आपका इंट्रोडक्शन थोड़ा सा दीजिए, himself to school, ask them to meet after the class, नहीं ये तो नहीं होगा, ये गलत हो गया। Tell them about himself in brief, in brief ये दे सकते, ओके आंसर आपका हो जाएगा सेकंड हो जाएगा, tell them about himself in brief. Okay, ignore the demand, ये तो नहीं होगा, ये दोनों नहीं होगा। ओके, तो आंसर हो गया, तो आ, आपका आंसर क्या हो गया, tell them about himself in brief. Next देखिए, तो moral values, the moral values can be effectively inculcated among the students when the teacher frequently talk about values, himself practice them, tell stories of a great persons, talk of a, talks of a goods and gods and goddesses. क्या होगा, मोरल वैल्यू आपको क्या इफेक्टिवली इंक्लूड among the student, moral value आप, आपको डेवलपमेंट करना है, एक आपका स्टूडेंट में मोरल वैल्यू डेवलपमेंट करना है, तो क्या आपको क्या करना चाहिए, टीचर को क्या करना चाहिए, frequently talk about values, himself practice them, talk stories of great persons, talk of gods and goddess. क्या होना चाहिए, himself practice them. Moral values, moral values, values development करने के लिए आपको क्या करना चाहिए, स्टूडेंट को एक्चुअली जो वैल्यूज होता है उसमें उसको लेके क्या करना है, उसको पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। वो स्टूडेंट पार्टिसिपेट करेगा तो वैल्यूज, वैल्यूज क्या होता है वो उसको वो जान पाएगा। तो सिर्फ स्टोरीज सुनने से और कोई गॉडेस की और भगवान की बात सुनने से उसका वैल्यूज नहीं बढ़ेगा। वैल्यूज कब बढ़ेगा, जब वो यूज़ करेगा, आप एक्चुअल लाइफ में वो यूज़ करेगा तभी जाके उसका वैल्यूज बढ़ सकता है, उसका एटीट्यूड चेंज हो सकता है, उसका बिहेवियर चेंज हो सकता है, सब कुछ हो सकता है। तो क्या करना है, हिमसेल्फ और स्टूडेंट को पार्टिसिपेट करना चाहिए। स्टूडेंट और टीचर दोनों वहाँ पर पार्टिसिपेट करेंगे, कोई भी इवेंट बनाए, इवेंट में दोनों टीचर और स्टूडेंट सब मिलकर काम करें, तभी जाके क्या हो सकता है, वो मोरल वैल्यूज उसका चेंज हो सकता है। ओके, नेक्स्ट देखिए 59, the most important task in teaching, the most important task in teaching is marketing, sorry, making monthly reports and maintaining records, making assignment and hearing reactions, erective, Directing students in the development of experience, none of this. क्या होना चाहिए आपका आंसर, क्या होना चाहिए? देखिए most important task in teaching, most important task क्या होना चाहिए, इंपॉर्टेंट टास्क क्या होना चाहिए? देखिए, उम, टास्क मंथली रिकॉर्ड करना चाहिए और मेंटेनिंग रिकॉर्ड्स क्या करना चाहिए, ये तो नहीं, ये तो, उम, एडिशनल काम हो गया। तो making assignment and hearing rective recitation, recitation ये भी नहीं हो सकता, मेकिंग असाइनमेंट ये भी एडिशनल काम हो गया। Okay, then directing students in the development of experience ये हो सकता है। जैसे कि नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन हमारा था ना, लास्ट क्वेश्चन क्या था, जो कि मोरल वैल्यू सिखा रहा था। मोरल वैल्यू सिखाने के लिए क्या करना चाहिए, वो एक्चुअली पार्टिसिपेट करना चाहिए, तभी जाके उसका स्टूडेंट का और टीचर का दोनों का मोरल वैल्यू चेंज हो सकता है। ओके, नेक्स्ट देखिए directing students in the development work, नहीं डेवलपमेंटल एक्सपीरियंस वो एक्चुअली, एक्चुअली एक्सपीरियंस करेगा तो उसका डेवलपमेंट हो सकता है। मोस्ट इंपोर्टेंट है टीचिंग, टीचिंग का क्या होना चाहिए, स्टूडेंट को एक्चुअल लाइफ एक्सपीरियंस देना चाहिए, लाइफ एक्सपीरियंस देना चाहिए, तभी जाकर स्टूडेंट का क्या हो सकता है, एक्चुअली चेंजेस आएगा, चेंजेस आएगा, वो अच्छा, अच्छा बेटा अच्छा आदमी बन सकता है, आगे जाकर अच्छा बेटा बन सकता है, तभी जाकर क्या हो सकता है, डायरेक्टली एक्सपीरियंस करेगा तो होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the most accurate statement about teaching machine, the most accurate statement teaching about teaching machine is that B F Skinner begins the movement for the their use. They were designed as an economy measure to replace teachers. They are not um, as efficient as teachers in reinforcing, reinforcing persons. They can be used for all learning programs. The most accurate statement about teaching machines, जो कि अभी हम टीचिंग लाइन में क्या करें, मशीन्स यूज़ करें, म-, मतलब आईसीटी हम यूज़ करें, आईसीटी यूज़ करें तो क्या होगा, म-, मोबाइल से हम पढ़ रहे हैं, मोबाइल, हाँ, मोबाइल क्या टीचर का सब कुछ काम कर सकता है क्या? नहीं ना। क्या हो सकता है, B F Skinner begins the movement for the their use, ये, ये फास्ट किए थे, B, B F Skinner fast इसको यूज़ करते हैं, मोस्ट एक्यूरेट ये हो सकता है। They are design to economy measure the replace of teacher, नहीं, टीचर का रिप्लेस करने के लिए बना नहीं है, वो सिर्फ टीचर और स्टूडेंट लर्निंग को हेल्प करने के लिए बना हुआ है। Okay, they are not efficient as teacher, नहीं इफिशिएंट तो है, इफिशिएंट हो है तो इसलिए उसको टीचिंग में इंट्रोड्यूस किया गया ना, नहीं तो कैसे हो सकता है। They can be, they can be use to for the all learning program, हाँ ऑल लर्निंग प्रोग्राम में यूज हो सकता है, बट हमेशा नहीं, हमेशा ऑल लर्निंग प्रोग्राम में उसको यूज नहीं कर सकते। बट आंसर हो जाएगा आपका B F Skinner begins the movement for the air use. Okay, next देखिए सिक्सटी हो गया हमारा, सिक्सटी ऑन क्वेश्चन अभी आएगा, क्या हो गया देखिए, by, by which of the following methods the true evolution of a students is possible, by which of the following methods the true evolution of students is possible, the evolution at the end of the course, evolution twice a year, continuous evolution, formative evolution. क्या होना चाहिए, इवोल्यूशन कैसा होना चाहिए, स्टूडेंट का इवोल्यूशन कैसा होना चाहिए? ओके बोलिए कैसा होना चाहिए।
उसका हमेशा कंटिन्यूसली एवोल्यूशन होना चाहिए। मेरे हिसाब से कंटिन्यूसली एवोल्यूशन होना चाहिए। मतलब सपोज एक स्टूडेंट जो अभी ग्रेजुएशन में है, ग्रेजुएशन फाइनल ईयर में है, फाइनल ईयर में है तो उसको क्या करना है, उसको बहुत सारा चेंजेस करना है, और फिर चेंजेस करना है तो उसको क्या करेंगे, मतलब जितने भी ग्रेजुएशन में जितने भी सब्जेक्ट है सभी का ऊपर उसका नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि आगे जाके वो ग्रेजुएट बनेगा, ग्रेजुएट बनने के बाद ब-, कोई गवर्नमेंट वर्क में आएगा क्या, कोई भी सेक्टर में जा सकता है, प्राइवेट सेक्टर हो, गवर्नमेंट सेक्टर हो, टीचिंग सेक्टर हो, कोई अदर सेक्टर हो, नॉन टीचिंग सेक्टर हो, सभी जाकर वो क्या काम करने के लिए रेडी हो जाएगा। ओके, तो तभी तो क्या करना है उसको, टी-, टी-, टीचर का क्या काम होना चाहिए, वो, उसको हमेशा पूरा, पूरा ईयर भर, मैं थ्री ईयर तक उसको क्या करना है, प्रॉपर इवोल्यूशन होना चाहिए, स्टूडेंट का प्रॉपर इवोल्यूशन होना चाहिए, मतलब कंटिन्यूस इवोल्यूशन होना चाहिए। उसका मतलब आंसर आपका हो जाएगा कंटिन्यूस इवोल्यूशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, suppose a student want to share his problem with his teacher and he visit the teacher's house for the purpose, the teacher should, क्या करना चाहिए टीचर को, क्या करना चाहिए आप बोलिए। Contact the student's parents, solve his problem, suggest him that he should never visit his house, suggest him to meet the principal and solve the problem, extend reasonable help and boost their moral. ये तो बहुत इजी है, आपका आंसर हो जाएगा फोर हो जाएगा। ओके, टीचर का क्या काम, क्या काम होना है, वो एक स्टूडेंट सपोज आप लोग एक, एक, एक टीचर हो, एक कॉलेज में या स्कूल में कहीं पर आप टीचर हो, ओके, टीचर हो तो आपका एक स्टूडेंट आपके पास आ रहा है क्या करने के लिए, उसका प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए, आप क्या करोगे, क्या उसका प्रॉब्लम सॉल्व करोगे या उसको कोई अदर और जगह भेज दोगे? ये तो नहीं ना, आप खुद ही सॉल्व करने के लिए कोशिश तो करोगे, आप आपसे नहीं होगा तो आप किसी और को और की हेल्प ले सकते हो लास्ट, वो तो लास्ट की बात है। तो आंसर हो जाएगा extend reasonable help, boost they his moral, उसका मोरल हेल्प करने, चेंज करने के लिए, मोरली उसको सपोर्ट करने के लिए आपको उसको हेल्प करना जरूरी होगी, हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखिए, When some students are uh, deliberately attempting to disturb the discipline, dis-, disturb the discipline of the class by making mi-, mischief, that will be your role as a teacher. क्या होना चाहिए एक टीचर का रोल क्या होना चाहिए, जब भी, जब क्लास, क्लासरूम में कुछ स्टूडेंट आपको क्या कर रहे, डिस्टर्ब कर रहे, आपका, आपका स्टूडेंट कुछ डिस्टर्ब करे क्लास में, तो एक टीचर को क्या करना चाहिए बोलिए, टीचर को क्या करना चाहिए, explaining, explaining, explain the, the students, isolate those students, reform the group with your authority, giving them an opportunity for inter, introspect, introspection and improve their behavior. आपका आंसर हो जाएगा फोर हो जाएगा। ओके, आपका टीचर का काम क्या होना चाहिए, वो, वो बच्चे को और भी थोड़ा चांस देना चाहिए, क्योंकि वो थोड़ा सा ख़राब हो गए, उनको चांस देना चाहिए, उसको उनको समझाना चाहिए ये अच्छा नहीं है, आपका भविष्य के लिए अच्छा नहीं है। वो और आप आगे जाओ, आप तो थोड़ा अभी बच्चे हो, आगे जाकर आपका भविष्य है, बहुत सारा भविष्य, बहुत लाइफ पड़ा हुआ है, आपको आगे जाकर बहुत सारा एक्सपीरियंस करना पड़ेगा। अभी से आप लाइफ को ख़राब करोगे तो क्या होगा, आपका बिहेवियर ख़राब हो जाएगा, एटीट्यूड ख़राब हो जाएगा, आगे जाके आप अच्छा आदमी, अच्छा आदमी नहीं बन सकते हो, बदमाश बन सक जाओगे। तो, तो आपका लाइफ, आपका तो खुद का लाइफ का तो ख़राब होगा, पूरा सोसाइटी को भी वो अफेक्ट करेगा। सो, सो टीचर का काम क्या काम होना चाहिए, उसको और एक स्टूडेंट को, वो जो स्टूडेंट जो भी जितने भी हो, जो भी हो, सभी को और एक एक, एक एक चांस देना चाहिए, उनको समझाना चाहिए, उनको अपॉर्चुनिटी देना चाहिए और ओके उनके साथ बात करना चाहिए, अच्छे से बात करना चाहिए, अलग से हो उनको सेपरेटली एक एक करके बात करने से उनका, उनका क्या प्रॉब्लम है, क्यों वो डिस्टर्ब कर रहे हो, कि क्या उनको समझ में नहीं आ रहा है, या क्यों वो समझना नहीं चाहते, क्या एक्चुअली क्या प्रॉब्लम है, उनके साथ बात करना चाहिए, तभी जाके वो स्टूडेंट्स अच्छा, वो उनका बिहेवियर अच्छा हो सकता है, उनका चेंज हो सकता है। ओके नेक्स्ट देखिए, तो आपका आंसर हो जाएगा फोर हो जाएगा। ठीक है, which of the following belongs to a projected, projected aid, black board, diorama, epidos, epidiascope, epido globe, क्या होना चाहिए? सर स्पेलिंग मेरा मिस्टेक हो रहा है, ओके मिस्टेक को मत पकड़िएगा प्लीज। आप क्वेश्चन देखिए, which of the following belongs to a projected aid, black board, diorama, epidiascope, globe, क्या होना चाहिए? Which of the projected, black board, ये तो प्रोजेक्टेड एड हो गया, क्या होना चाहिए आपका? एपिडोस्कोप हो जाएगा आपका आंसर। ओके नेक्स्ट देखिए, A teacher is said to be a fluent in asking questions if he can ask meaningful questions, as many questions as possible, maximum number of questions in a fixed time, many meaningful questions in fixed time. क्या होना चाहिए आपका आंसर? क्या होना चाहिए आपका आंसर? होना चाहिए मीनिंगफुल क्वेश्चन होना चाहिए। फिक्स्ड टाइम क्या होता है? फिक्स्ड टाइम कुछ नहीं होता। ओके मीनिंगफुल क्वेश्चन होना चाहिए जो कि एक स्टूडेंट का जरूरत हो, जो जितना ज़रूरत है उतना ही उससे बात करना चाहिए। एक teacher is said to be fluent in asking questions in he if he can ask meaningful questions. Okay answer हो जाएगा वन। नेक्स्ट देखिए, which are the following qualities of most essential for teacher. Teacher का एसेंशियल क्वालिटी क्या होना चाहिए? ऑप्शन से देख लेते हैं। देखिए, he should be a learn, learn person, he should have a well dressed person, he should have a patient, he should be a expert in his subject. क्या होना चाहिए? He should be a learn person, ये भी होना चाहिए, लर्न पर्सन होना चाहिए, तभी जाकर वो क्या एक्सपर्ट हो सकता है। वेल ड्रेस, वो ड्रेस तो ज़रूरत है, वो चलेगा, उसके पास भी पेशेंट होना चाहिए। ओके क्या होना चाहिए आपका आंसर क्या होगा? He should be an expert in subject. क्या होना चाहिए बोलिए?
ओके, वो स्टूडेंट के टीचर के पास क्या होना चाहिए, पेशेंट होना चाहिए, he should have a patient होना चाहिए। ओके, एक्सपर्ट, एक्सपर्ट, एक्सपर्ट होना चाहिए बट पेशेंट, क्योंकि टीचर जो स्टूडेंट होगा ना वो एक्सपर्ट, जो एक्सपर्ट होगा जो स्टूडेंट होगा, स्टूडेंट मतलब प्रेशर हो गया, वो टी-, वो जो कंसेप्ट है, वो जो टॉपिक पढ़ रहे हैं उसके ऊपर उसके कोई नॉलेज नहीं है, उसको उसके पास क्या है, जीरो नॉलेज। मतलब जब, जब तक स्टूडेंट समझा नहीं है टॉपिक को, टीचर को बार-बार उसको समझाना पड़ेगा, तभी जाके वो पे-, वो उस टीचर के पास पेशेंस होगा तो क्या वो कर सकता है, वो स्टूडेंट को समझा सकता है। उसके पास वो एक्सपर्ट जैसा प-, पढ़ते जाएगा, पढ़ते जाएगा, पढ़ते जाएगा, स्टूडेंट को समझ में कुछ भी नहीं आएगा, तो क्या हो जाएगा, वो अच्छा टीचर कैसे बनेगा? क्योंकि अच्छा टीचर बनने के, बनने के लिए आपके पास सब्जेक्ट नॉलेज होना चाहिए, वो आप वेल मैनर होना चाहिए और स्टूडेंट के लाइक की होना चाहिए और, और आपके पास प्रॉपर पेशेंस, पेशेंस होना चाहिए, तभी जाके आप एक गुड टीचर बन सकते हो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। Next question, if you got an opportunity, if you got an opportunity to teach a visually, visually challenged student along with the normal students, what type of a treatment would you like to give him in classroom? क्या होना चाहिए? Not give extra attention because majority, uh, may suffer. Take care of him sympathetically in the classroom. You will think that blindness is his destiny and hence you cannot do anything. Arrange some, arrange a seat in the front of row and try to teach at a place, at a pace convention to him. क्या होना चाहिए आपका आंसर? आपका आंसर क्या होना चाहिए? देखिए, एक विजुअली, विजुअली मतलब विजुअली मतलब उसको जो टीचर स्टूडेंट है उसको दिखने नहीं दिख रहा है, उसको नहीं दिख रहा है, मत-, मतलब क्या है, वो अंधा है। अंधा है तो आपको क्या करना चाहिए, उसको छोड़ देना चाहिए, एक्स्ट्रा अटेंशन नहीं देना चाहिए, ये तो नहीं होगा ना। आपको क्या करना है, वो टीचर वो बच्चे को अच्छे से ट्रीट करना पड़ेगा। ओके, अच्छा, इसका मतलब आपका आंसर फोर होगा। Arrange a seat in the front row and try to teach at a place of, at a place of convention to him. Okay, आपको अच्छे से उसको ट्रीट करना पड़ेगा क्योंकि उसका भी पढ़ने का उतना ही हक है जो कि वो जो नॉर्मल बच्चे हैं, नॉर्मल बच्चे का जितना भी हक है उसका भी पढ़ना उतना ही हक है। तभी जाके क्या आप समान दृष्टि में देखना चाहिए। एक टीचर का सामने कोई, अ, कोई, उम, अंधा नहीं है, कोई अच्छा नहीं है, कोई ख़राब नहीं है, सब समान होना चाहिए। सब जितने भी बच्चा हो सब एक समान होना चाहिए, तभी जाके वो अच्छा टीचर ही कहलाएगा। ओके, अच्छा टीचर कहलाने के लिए उसको थोड़ा सा आप फोकस में रखना चाहिए क्योंकि वो थोड़ा सा ब्लाइंड है और ब्लाइंड, ब्लाइंड है तो आपको क्या करना चाहिए, उसको थोड़ा सा स्पेशल रेफरेंसिंग देना चाहिए। बट, उम, ऐसा नहीं कि उसको, उसको ही सिर्फ फोकस करो, उस अदर बच्चे को छोड़ दो। अदर बच्चों को, बच्चों को भी देखना है, सभी बच्चे को भी देखना है और उसके साथ इसको भी देखना है, तभी जाके आप एक गुड टीचर बन सकते हो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। Which of the following is not, not a characteristics of a good teacher, a good achievement task? Reliability, objectivity, ambiguity, validity. क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए बोलिए?
आपके पास एम्बिग्यूटी होना चाहिए, रिलायबिलिटी होना चाहिए, ऑब्जेक्टिविटी होना चाहिए, वैलिडिटी होना चाहिए। With the following not a characteristic of good teacher. ये आपका, आप रिलायबल होना चाहिए, हमेशा रिलायबिलिटी, रिलायबल होना चाहिए, सभी स्टूडेंट को अच्छे से ट्रीट करना चाहिए। ओके, ऑब्जेक्टिविटी मतलब point to point, point to point बच्चों को समझाना पड़ेगा, उनका जो डाउट है एक पॉइंट बाय पॉइंट के पॉइंट पर सभी कॉन्सेप्ट उनको क्लियर होना चाहिए, एम्बिग्यूटी नहीं होना चाहिए, ये नहीं हो सकता। ओके, वैलिडिटी, अब वैलिडिटी, वैलिडिटी हो सकता है, उसका आंसर हो जाएगा आपका टू थ्री हो जाएगा, उसका मतलब आपका आंसर हो जाएगा थ्री हो जाएगा। एम्बिग्यूटी होगा। Which of the following is not a characteristic of a good achievement test. Okay, ambiguity. Next देखिए, which, which one of the following does not belong to a projected, ये कौन सा वाला नहीं है, शायद ये आ जाए, आ गया, ये आप, आपका आंसर हो जाएगा थ्री वाला हो जाएगा, जो कि एपिडियोस्कोप, एपिडियोस्कोप जो कि आपका टीचिंग एड में नहीं है, ठीक, टीचिंग एड में नहीं है, टीचिंग एड में नहीं है, टी सिक्सटी नाइन हो जाएगा, रिपीट हो गया क्वेश्चन शायद। Not belong to a teacher projected, और सॉरी सॉरी मैं गलत बोल दिया, तो आपका आंसर हो जाएगा ब्लैक बोर्ड हो जाएगा, ब्लैक बोर्ड हो जाएगा, जो कि टीचिंग एड प्रोजेक्ट, प्रोजेक्टेड में ये नहीं आएगा, आपका आंसर हो जाएगा ब्लैक बोर्ड हो जाएगा, जो कि टीचिंग, ये तो टीचिंग एड है, ये सब वो ये एक टीचर टीचिंग एड है, एपी, एपिडोस्कोप ये भी एक स्लाइडर प्रोजेक्ट ये भी है। ओके, ब्लैक बोर्ड क्या होता है, वो टीचिंग के लिए एक प्लेस हो गया। ओके, ये हो गया, मतलब टीचिंग एड नहीं है वो। ओके, देखिए लास्ट क्वेश्चन हो जाएगा ये सेवेंटी वाला। For, for a teacher, which of the following method would be correct for writing on the blackboard? For a teacher, which of the following method would be correct for writing on the blackboard? क्या होना चाहिए? Writing fast and, uh, um, fast as clearly as possible, writing the matter fast and then asking the student to read it, asking the question to students and then writing the answer as, as stated by them.